Good morning students, welcome online platform. आज हम शैल I Compare Thee, जो कि William Shakespeare की जो कविता है, बीए पार्ट फर्स्ट ईयर में पहली ही कविता है, उसकी स्टडी करते हैं। आपको पता है कि पहली वीडियो में हमने शेक्सपियर के बारे में पढ़ लिया था और शेक्सपियर के बारे में आपको मैंने बताया था कि उन्होंने इंग्लिश सोनेट लिखे हैं। इंग्लिश सोनेट जो होते हैं उनमें चार, तीन स्टेंजा होते हैं और प्रत्येक स्टेंजा में चार लाइनें होती हैं और अंतिम जो लाइनें दो होती हैं वो कपलेट्स होती हैं। तो हम उसी तरीके से इसकी स्टडी करते हुए हम चलते हैं कि पहला जो स्टेंजा है, shall I compare thee to a summer's day, thou art more lovely and more temperate, rough winds do shake the darling buds of May and summer's lease has all too short a date. कवि पहले स्टेंजा में कवि अपने मित्र की जो तुलना है समर्स डे से कर रहा है। वो खुद कह रहा है कि जो समर्स डे जो होता है विशेषकर वेस्टर्न कंट्रीज़ में बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा होता है। और कभी उसके बारे में बोलता है कि समर्स डे में बहुत सुंदर सुंदर फूल खिलते हैं, लेकिन कभी कह रहा है कि जब तेज़ हवा चलती है तो ये सुंदर जो फूल हैं वो मुरझा जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। इस तरीके से समर्स की जो सुंदर रहने की जो अवधि है, अर्थात उसकी जो सुंदरता है बहुत ही कम समय के लिए रहती है। लेकिन कवि क्या कह रहा है कि उसके मित्र की जो सुंदरता है वो तो परमानेंट है, स्थायी है, वो समर्स डे के समान संक्षिप्त समय के लिए नहीं है। इसलिए वो अपने मित्र की जो सुंदरता है समर्स डे से करने में वो मना करता है कि मैं अपने मित्र की तुलना समर्स डे से नहीं करूँगा। तो हम इसको करते हैं कि पहली ही लाइन में वो प्रश्न पूछता है कि shall I compare thee to a summer's day, यहाँ पर दी जो है कवि का मित्र, क्या मैं अपने मित्र की तुलना समर्स डे से करूं? Thou art more lovely and more temperate, जिसकी कला बहुत ही लवली है, प्यारा है और नम्र स्वभाव का है, मतलब उसका जो दोस्त है बड़ा ही प्यारा है, नम्र स्वभाव का है। हम उसके बारे में भी बता सकते हैं कि समर्स डे जो है विशेषकर वेस्टर्न कंट्रीज़ में बड़ा ही लवली, बड़ा ही टेम्परेट, बड़ा अच्छा होता है। लेकिन कभी क्या करा है, लेकिन जब rough winds do shake the darling buds of May, लेकिन जब तेज़ हवाएं चलती हैं तो मई के महीने में जो सुंदर फूल खिले हुए हैं उनको वो क्या कर देती है, नष्ट कर देती है। And summer's lease has all too short a date, और इस तरीके से जो समर्स की जो अवधि होती है सुंदर होने की, बहुत ही संक्षिप्त समय के लिए होती है। अब दूसरा स्टेंजा, कवि जो है दूसरे स्टेंजा में अपने मित्र की तुलना सूर्य से कर रहा है। तो देखिए, sometimes too hot the eye of heaven shine and often in his gold complexion dimmed and every fair sometime decline by chance or nature changing curse untrimmed. कवि कहना चाह रहा है कि दूसरे स्टेंजा में कवि अपनी मित्र की जो सुंदरता की जो तुलना है वो सूर्य से करना चाहता है। वो कहता है कि जो सूर्य होता है उसका काम तेज लोगों को ऊष्मा और, और प्रकाश प्रदान करना होता है, अर्थात वो बहुत तेज चमकता है। लेकिन कभी क्या कह रहा है कि उसका जो चमकना है वो भी मुझे लगता है संक्षिप्त समय के लिए है, क्योंकि जब वो बादलों में छिप जाता है तो उसका जो गोल्डन कम्प्लेक्शन है, अर्थात उसका सुनहरा जो चेहरा है वो क्या हो जाता है, डिम पड़ जाता है। तो वही यहाँ पर कह रहा है कि sometimes too hot the eye of heaven. यहाँ पर आई ऑफ हेवन सूर्य के बारे में बोला है कि जो सूर्य है कभी कभार बहुत तेज चमकता है। And often is his golden complexion dim, और कभी कभार उसका जो सुनहरा जो चेहरा है अर्थात उसका जो तेज है वो डिम हो जाता है। कब हो जाता है? कि जब वो बादलों में छुप जाता है। And every fair sometime decline, और प्रत्येक जो सुंदर सुंदर चीज़ होती है वो नष्ट हो जाती है, या तो वो अचानक हो जाए या प्रकृति में चेंजर चेंजिंग कोर्स से, या उसमें कोई अस्त व्यस्तता आ जाए। तो कभी फिर सेकंड लाइन सेकंड स्टेंजा में भी वो अपने मित्र की जो तुलना है वो सूर्य से करने में त्यागता है, क्योंकि कहता है कि जो सूर्य का जो तेज़ है वो कम समय के लिए है, लेकिन उसका मित्र का जो तेज़ है वो तो कभी भी समाप्त होने वाला नहीं है। अब थर्ड स्टेंजा देखिए, but the eternal summer shall not fade, nor lose passion of that fair that owest, nor shall death break thou wanderest in his shade, when in eternal lines to time thou growest. अब अंतिम स्टेंजा में कभी अपने मित्र की जो तुलना है वो मृत्यु से कर रहा है। कभी कहता है कि मृत्यु जिसे अपने आप पर बहुत बड़ा घमंड है कि वो प्रत्येक सुंदर चीज़ को नष्ट कर देती है, अपने आगोश में ले लेती है, लेकिन कभी क्या कर रहा है कि मृत्यु का उसके मित्र की सुंदरता पर भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो वो कह रहे हैं by the eternal summer shall not fade, कि उसके मित्र का जो आंतरिक जो समर है वो धूमिल नहीं होगा। Nor lose possession of that fair thou owest, ना ही जो उसमें सुंदरता है वो कभी नष्ट होगी। अर्थात लॉस पोजेशन माने यहाँ पर स्वामित्व, स्वामित्व किसका, फेयर सुंदर रहने का, उसको नष्ट करेगा। Nor shall death break thou wanderest in shade, और ना ही जो मृत्यु जो है वो उसको अपनी छाव में लेगी, अर्थात मृत्यु का उसकी मृत्यु की सुंदरता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। कब नहीं पड़ेगा? When in eternal lines to time thou growest, जब वह अपने मित्र की जो सुंदरता है उसको एक कविता में रच देगा। तो कवि कहना चाह रहा है कि उसके मित्र की जो सुंदरता है जब मैं कविता में रच दूंगा, अर्थात यहाँ पर कभी फिजिकल ब्यूटी की बात नहीं कर रहा है, क्योंकि फिजिकल जो ब्यूटी है वो तो समय आने पर नष्ट हो जाती है। कभी यहाँ पर स्पिरिचुअल ब्यूटी के बारे में बात कर रहा है। अंतिम जो दो लाइन है वो कपलेट की है, तो उसमें क्या करता है, so long as man can breathe, कि जब तक लोग सांस लेंगे, और आइज can see, और जब तक लोगों की आंखें देखेंगी। सो लॉन्ग लिव्स दिस, इस तरीके से मेरा जो मित्र है वो जीवित रहेगा। And this gives life to thee, और आने वाली पीढ़ी उसको इस तरीके से जीवन देती रहेंगी। अर्थात वो कभी जो है अपने मित्र को की जो सुंदरता है उसको जब उसने कविता में रचित कर दिया तो आने वाली पीढ़ी जो है उसको पढ़ेगी और इस तरीके से उसको अमरता मिलती रहेगी।
तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये कविता पूरी होती है और जो William Shakespeare ने इंग्लिश सोनेट लिखे हैं उनकी जो राइम स्कीम होती है वो ए बी ए बी, अर्थात पहली लाइन जो होती है वो तीसरी लाइन से राइम होती है और दूसरी जो लाइन है वो चौथी लाइन से राइम्स होती है। तो देखिए डे, थर्ड लाइन क्या है, मे, टेम्परेट डेट, ये तो फर्स्ट स्टेंजा हो गया। अब सेकंड स्टेंजा की देखिए साइंस, डेक्लाइंस, डिम्ड, अनट्रिम्ड। इसके बाद थर्ड स्टेंजा देखिए फेड, सेड, ओवेस्ट, ग्रोएस्ट। और अंतिम जो लाइनें हैं, जो कपलेट है, सी दी, ये भी राइम होती है। अर्थात राइम स्कीम क्या होती है, A B A B, C D C D, E F E F, G G. तो स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूँ कि आपको ये जो वीडियो है बहुत ही हेल्पफुल रही होगी और आपको मैं समझता हूँ कि ये जो कविता शैल I Compare Thee है पूरी तरीके से लर्न एट हार्ट हो, हो गई होगी। आप इस वीडियो को एक बार और पुनः देख लीजिएगा यदि आपको नहीं समझ में आई हो तो। वैसे बहुत ही इजी कविता है, केवल आपको इस तरीके से पढ़ना है कि तीन स्टेंजा में है और अंतिम दो लाइन कपलेट है। आपको पहले स्टेंजा में देखना है कि कवि अपने मित्र की जो सुंदर की तुलना है वो समर्स डे से कर रहा है। पहले समर्स डे के बारे में बताइए कि उसकी सुंदरता परमानेंट नहीं है और उसके मित्र की सुंदरता परमानेंट है, इसलिए वो अपने मित्र की तुलना समर्स डे से नहीं करेगा। पहले स्टेंजा में तो इस तरीके से चलेगा। दूसरे स्टेंजा में वो अपने मित्र की तुलना सूर्य से कर रहा है, सूर्य का काम तेज चमकना है। कवि कह रहा है कि वो अपने मित्र की तुलना सूर्य से भी नहीं करेगा, क्योंकि जो सूर्य है कभी कभार तो तेज चमकता है, लेकिन कभी कभार जो बादलों में छुप जाता है तो उसकी जो तेज है वो धूमिल हो जाता है। इस तरीके से उसका तेज हमेशा बना नहीं रहता है। तीसरे स्टेंजा में कवि जो है अपने मित्र की तुलना किसी से करता नहीं है, वो केवल मृत्यु के बारे में बताता है कि अपने की जो उसके मित्र की जो सुंदरता है उस पर मृत्यु का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। आपको भी पता है कि जिस व्यक्ति ने जन्म लिया है उसको निश्चित रूप से मृत्यु आती है और मृत्यु प्रत्येक जो सुंदर चीज़ है उसको नष्ट कर देती है, जो शारीरिक जो सुंदरता है उसको नष्ट कर देती है। लेकिन कवि यहाँ पर फिर कह रहा है कि उसके मित्र की जो सुंदरता है वो कभी नष्ट नहीं होगी, उस पर मृत्यु का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो यहाँ पर फिजिकल ब्यूटी की बात नहीं कर कर स्पिरिचुअल ब्यूटी की बात कर रहे हैं। और अंतिम दो लाइनों में कवि अपने मित्र की जो सुंदरता है उसकी अमर होने की भविष्यवाणी कर रहे हैं कि वो क्या कह रहा है कि जब अपने मित्र की जो सुंदरता है जब वो उसको एक कविता में रचित कर देगा ठीक है, तो वो समय के अनुसार जैसे जैसे पीढ़ी आती जाएंगी समय के अनुसार बढ़ता जाएगा, अर्थात लोग उसकी कविता को पढ़ेंगे, जब तक लोग सांस लेते रहेंगे, जब तक लोग देखते रहेंगे, अर्थात जब तक ये पृथ्वी है, at the time of day of judgement, तब तक उसके जो मित्र है उसकी सुंदरता को याद किया जाएगा। तो स्टूडेंट्स, I hope आपको ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रही होगी। आप इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thank you very much.